देखिए साहब, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे UP polytechnic 2nd semester students के लिए अप्लाइड फिजिक्स सेकंड में मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर समाकलन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो कि आपके एग्जामिनेशन में दो नंबर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसलिए लास्ट तक ज़रूर वीडियो देखिए, क्लास बहुत ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में हम सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ ध्यान देते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा कि इंटीग्रेशन ब्रैकेट के अंदर one plus two x plus x square d x का मान ज्ञात कीजिए। अगर इसका पार्ट वन अगर आपने नहीं देखा है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप पार्ट वन देख सकते हैं। ये पार्ट टू है हमारा और इसके अंतर्गत हम बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, इंटीग्रेशन को बांट देंगे सभी में। ठीक है, तो सबसे पहले एक में बांटते हैं तो इंटीग्रेशन डी एक्स हो जाएगा। ठीक है, फिर प्लस के साथ टू बाहर आ जाएगा, टू अचर है तो, और फिर इंटीग्रेशन एक्स डी एक्स हो जाएगा टू एक्स की जगह पे। ठीक है, फिर यहाँ पे एक्स स्क्वायर के बारे में बात करेंगे तो integration x square d x plus के साथ हो जाएगा। सबका हमारा जो है वो वैल्यू रख दीजिए। इंटीग्रेशन डी एक्स का होता है एक्स, इंटीग्रेशन डी एक्स का क्या होता है, एक्स होता है। ठीक है, इंटीग्रेशन डी एक्स का फॉर्मूला एक्स होता है और साथ ही साथ यहाँ पे इंटीग्रेशन एक्स है, यानी कि मैंने आपको बताया था इंटीग्रेशन एक्स है तो एक्स की पावर कुछ भी नहीं है तो एक है, और x to the power n plus one और बटे में एन प्लस वन वाले फॉर्मूले से आप इसको कर सकते हैं, यानी कि एन की जगह पे एक है तो x to the power two बटे टू हो जाएगा। ठीक है, तो x to the power two बटे टू हमने लिख दिया और चूंकि टू पहले से है इसलिए टू यहाँ पे गुणा में लिखा गया है। ठीक है, तो यहाँ पे टोटल हो जाएगा प्लस के साथ टू एक्स स्क्वायर बटा टू। ठीक है, अब हालांकि टू से टू यहाँ पे कट जाएगा लेकिन यहाँ पे हम लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद से हम क्या करेंगे, उसके बाद से देखिए क्या करना है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो x to the power n plus one बटे एन प्लस वन वाले फॉर्मूले से ये हो जाएगा एक्स क्यूब बटा थ्री और प्लस के साथ सी। ये टू से टू कट जाएगा तो हमारा यहाँ पे आंसर क्या आएगा, फाइनली फाइनली हमारा आंसर ये आएगा कि एक्स क्यूब बटा थ्री प्लस के साथ ये एक्स स्क्वायर और प्लस के साथ एक्स और प्लस के साथ सी, यानी कि x cube by three plus x square plus x plus three, ये हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। तो देखा आपने कितना सिंपल तरीके से हमने इसको सॉल्व किया। सबसे पहले आपको इंटीग्रेशन बांट देना है और जो भी आपका फॉर्मूला है उसके अकॉर्डिंग आपको फिट कर देना है। मैं आपको बताऊं कि मैंने आपको फॉर्मूला भी बता रखा है, तो अगर आप फॉर्मूला नहीं देखे हैं तो फॉर्मूला सबसे पहले देखिए ताकि कंसेप्ट आपका क्लियर हो। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम ध्यान देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि इंटीग्रेशन एक ब्रैकेट में है x प्लस थ्री और दूसरे ब्रैकेट में है x minus four d x का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, करना क्या है, आपको सबसे पहले इन दोनों का गुणा कर देना है, ठीक है। पहले x का गुणा x में करेंगे x स्क्वायर हो जाएगा, x का गुणा फोर में माइनस फोर में करेंगे तो माइनस फोर एक्स हो जाएगा, फिर एक थ्री का गुणा x में करेंगे तो प्लस थ्री एक्स हो जाएगा, यानी कि माइनस फोर एक्स और प्लस थ्री एक्स, ये कितना हो गया माइनस एक्स, तो माइनस एक्स हमने लिख दिया। फिर साथ ही साथ अगर हम इसको सॉल्व करेंगे, तीन को चार में गुणा करेंगे तो माइनस चार तीन बारह, तो माइनस चार तीन बारह हो जाएगा। अब same previous year previous question की तरफ से इस तरीके से इस क्वेश्चन के जैसे ही हम इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लेंगे। ये जब आ गया तो इंटीग्रेशन इन सब में हम बांट देंगे, ठीक है। तो एक जगह हो जाएगा हमारा integration x square d x, फिर माइनस के साथ इंटीग्रेशन एक्स डी एक्स, फिर माइनस के साथ इंटीग्रेशन, ये बारह बाहर आ जाएगा चूंकि अचर है तो इंटीग्रेशन वन डी एक्स, ठीक है। अब एक्स स्क्वायर है, integration x square d x का होता है x cube by three, x to the power n वाले फॉर्मूला से। Integration x to the power n d x बराबर होता है x to the power n plus one बटे में n plus one plus c, ठीक है। तो एन की जगह पर टू है तो एन प्लस वन यानी कि x to the power three by three हमारा हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ हमारा माइनस के साथ इंटीग्रेशन एक्स डी एक्स बराबर हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, ये भी x to the power n वाले फॉर्मूले से ही लगेगा। फिर माइनस के साथ ये बारह चूंकि बाहर है तो बारह हमने लिख दिया। फिर इंटीग्रेशन डी एक्स का होता है एक्स, तो माइनस बारह एक्स प्लस सी। तो देखा आपने, इसे भी हमने कितना सिंपल तरीके से कर लिया, मात्र दस सेकेंड में आप इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर जाएंगे, ठीक है। क्योंकि मुझे आपको समझाना है इसलिए टाइम ज़्यादा लग रहा है, ठीक है ना। अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन की तरफ हम ध्यान देते हैं। नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन हमारे लिए ये है कि integration x plus three upon x minus two d x का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए बड़ी सिंपल सा मेथड है कि आप बहुत आसानी से इसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए जरा, देखिए ये x माइनस टू है, तो ऊपर हम क्या करें कि x माइनस टू के रूप में अगर हम तोड़ें तो दो भाग में हमारा टूट जाए। तो अगर हम x प्लस थ्री को क्या लिख सकते हैं, x minus two plus five. यहाँ पे यही चीज़ आपको बस ध्यान देनी है। अगर x प्लस थ्री को हमको लिखना है तो x minus two plus five लिख सकते हैं। कैसे? ये पाँच में से अगर दो जाएगा तो x प्लस थ्री नहीं हो जाएगा, तो x प्लस थ्री को हमने इस रूप में लिख दिया। ऐसा हमने क्यों लिखा साहब, ये क्वेश्चन क्रिएट होता है। इसलिए लिखा क्योंकि बटा में हमारा x माइनस टू है, इसीलिए हमने x माइनस टू के रूप में अगर दो भाग में डिवाइड करना चाहिए, यानी कि एक बार एक बार x minus two upon x minus two और एक बार five upon x minus two, तो हम बहुत आसानी से क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो एक ब्रैकेट में हमारा हो जाएगा इंटीग्रेशन x माइनस टू बटे में x माइनस टू और प्लस के साथ इंटीग्रेशन फाइव हमारा बाहर आ जाएगा, तो एक ब्रैकेट में हो जाएगा d x upon x minus two. ये ज़रा देखिएगा, इससे ये कट जाएगा, इंटीग्रेशन केवल डी एक्स बच जाएगा। तो वही हमने लिखा यहाँ पे integration one into d x, ये कट गया एक बार में। और फिर, फिर इसके बारे में अगर बात करेंगे तो पाँच हमारा बाहर निकल के आ जाएगा और ये integration D x upon x minus two ये लॉग होता है, integration one upon x d x बराबर होता है लॉग एक्स, ठीक है। तो ये भी एक तरीके से integration d x upon x के रूप में ही है, चूँकि पाँच अचर है तो पाँच बाहर निकल गया, तो पाँच गुणे इतने को हम लिख सकते हैं लॉग एक्स माइनस टू, चूँकि यहाँ पे x की जगह पे x minus two है इसीलिए हम लिखेंगे लॉग x minus two और प्लस के साथ c हम लिखेंगे। इंटीग्रेशन हटा रहे हैं तो कांस्टेंट लगाना ज़रूरी है, तो इंटीग्रेशन कांस्टेंट c हम लगाएंगे और ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आपने देखा इसको भी हमने कितने ईजी वे में आपको बताया। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को करेंगे तो बिल्कुल आसान तरीके से चीज़ों को आप समझ पाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ध्यान देते हैं। ये क्वेश्चन देखिए आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है और ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है कि integration d x upon one minus sine x, ठीक है। देखिए साहब, जैसे ही इस टाइप का क्वेश्चन आपका सामने निकल के आएगा आपको संयुग्मी कर देना है। संयुग्मी इज द सेंस, संयुग्मी नहीं परमीकरण कर देना है। इज द सेंस ये होता है कि देखिए ये जो हर में है इसका साइन चेंज करके ऊपर और नीचे गुणा कर देना है। कहने का मतलब ये है कि ये वन माइनस साइन एक्स है तो ऊपर वन प्लस साइन एक्स से गुणा करेंगे और नीचे भी वन प्लस साइन एक्स से गुणा करेंगे, तो इसे ही हम परमीकरण कहते हैं, ठीक है। तो इसको सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को लिखेंगे कि integration d x upon one minus sine x d x, ठीक है। तो उसके बाद क्या करेंगे, इसका परमीकरण करेंगे, यानी कि वन प्लस साइन एक्स से ऊपर गुणा किए हम और वन प्लस साइन एक्स से नीचे गुणा किया, यानी कि वन माइनस साइन एक्स में गुणा किया, ठीक है। तो ऊपर तो हमारा हो जाएगा वन प्लस साइन एक्स, तो वन प्लस साइन एक्स हमने इंटीग्रेशन के साथ लिख दिया और बटे में ए प्लस बी और ए माइनस बी हमारा होता है a square minus b square, यानी कि one minus sine square x हो जाएगा और डी एक्स है तो डी एक्स हमने ऐसे ही ऐड कर दिया, ठीक है। ये one minus sine square x cos square x होता है दोस्त, होता है ना। तो ये हम लिखेंगे क्या, integration one plus sine x upon cos square x d x, ठीक है। अब इसको अलग अलग हम ब्रेक कर लेते हैं। अलग अलग ब्रेक करने का सेंस ये है कि एक ब्रैकेट में हमारा एक जगह हो जाएगा हमारा integration one upon cos square x d x और एक जगह हो जाएगा integration sine x upon cos square x d x. तो इसी तरीके से हमने किया integration one upon cos square x d x और प्लस के साथ integration sine x upon cos square x d x. ज़रा ये देखिए, ये सेक स्क्वायर एक्स है दोस्तों और इंटीग्रेशन में sec square x d x बराबर होता है हमारा टेन एक्स। तो सबसे पहले हम इसको लिखेंगे integration sec square x d x और इसको अगर, अगर ध्यान देंगे आप तो इसको क्या लिख सकते हैं, इसको integration sine x upon cos square x को एक ब्रैकेट में हम लिख सकते हैं sine x upon cos x, और एक ब्रैकेट में हम एक जगह लिख सकते हैं one upon cos x, sine x upon cos square x को हम इस तरीके से लिख सकते हैं। तो ये तो हो जाएगा हमारा टेन एक्स और ये हो जाएगा हमारा सेक एक्स। तो integration sec x into tan x हमने इस पूरे पार्ट को लिख दिया, ठीक है। तो इस पूरे पार्ट को हमने यहाँ पे integration sec x into tan x लिख दिया। अब देखिए ज़रा, इंटीग्रेशन सेक स्क्वायर एक्स का होता है फॉर्मूला टेन एक्स और integration sec x into tan x का होता है सेक एक्स, ठीक है। और इंटीग्रेशन हटा है तो plus constant c, integration constant हम जोड़ देंगे। तो यहाँ पे tan x plus sec x हमारा आंसर निकल के आ गया। तो सबसे पहले आपको यही ध्यान देना है कि इस टाइप के क्वेश्चन में परमीकरण करना है, सभी स्टेप को फॉलो करते जाना है, आंसर हमारा निकल के आ जाएगा। तो आपने देखा कि कितना सिंपल सा क्वेश्चन हमने आपको बताया, कितने ईजी वे में। अब देखिए कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, समाकलन इतने ज़बरदस्त तरीके से आपको बताया जाएगा कि फिर कंफ्यूजन नाम की कोई चीज़ ही नहीं रह जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ध्यान देते हैं। ये भी क्वेश्चन आपका U P B T E examination में पूछा जा चुका है। ये क्वेश्चन देखिए दो नंबर में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि इंटीग्रेशन ब्रैकेट के अंदर x cube plus three x square plus three x plus one d x. ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है दोस्त, मैं सोच रहा हूँ कि आप सभी इस क्वेश्चन को करें, ठीक है। मैं केवल हिंट दे दे रहा हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, इंटीग्रेशन सब में बांट देना है। तो एक, एक बार हो जाएगा integration x cube d x, फिर ये तीन जो है वो अचर है तो बाहर निकल जाएगा तो integration x square d x, फिर ये तीन ब-, जो है अचर है तो बाहर निकल जाएगा तो integration d x x d x, और ये हो जाएगा इंटीग्रेशन डी एक्स। अब सबकी वैल्यू रख दीजिए, ये x to the power n वाले फॉर्मूला से हो जाएगा, ये भी x to the power n वाले से हो जाएगा, ये भी x to the power n वाले से हो जाएगा, ये इंटीग्रेशन डी एक्स का एक्स ही होता है। तो अगर इसको सॉल्व करेंगे तो आपका इतना आंसर आएगा। तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद क्या आपका इतना आंसर आया या नहीं आया, ठीक है। उम्मीद करते हैं ज़रूर आ गया होगा, क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन इसी वीडियो में मैंने कई कराया है अभी आपको, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम ध्यान देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका काफ़ी सिंपल सा है दोस्त, कि इंटीग्रेशन अंडर रूट में one plus sine two x d x का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। इस क्वेश्चन को बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि सेकंड सेमेस्टर से रिलेटेड सारी चीज़ें आपको हमारी वेबसाइट पे प्रोवाइड कराई जा रही हैं। क्वेश्चन आंसर से लेके इंपॉर्टेंट सिलेबस से लेके क्या-क्या चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट है, वो सारी बातें आपको हम वेबसाइट पे लिख के बता रहे हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या फिर आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं Pandey ji technical dot in, website हमारे सबसे पहले आएगी, आप उस पर क्लिक करके सारी इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं। तो अगर आप गूगल पे ही सर्च कर लेंगे तो आपको बहुत आसानी होगी और आप हमारी वेबसाइट पे बेहद ईजी तरीके से पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो एक बार ज़रूर पहुंचिए और वहां पे सारी चीज़ें ज़रूर पढ़िए, ठीक है।
यहाँ पे हम नेक्स्ट क्वेश्चन यही आपसे बात करेंगे कि इंटीग्रेशन अंडर रूट में one plus sine two x का मान ज्ञात कीजिए। सबसे पहले ये ज़रा देखिए साहब, इस क्वेश्चन को हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। अब वन, वन क्या होता है? वन ट्रिग्नोमेट्री में होता है sine square theta plus cos square theta की वैल्यू होती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं cos square theta plus sine square theta, चूंकि प्लस में है तो हम किसी भी तरीके से लिख सकते हैं। साइन टू एक्स का मान क्या होता है? ये होता है two sine x into cos x, तो ये ज़रा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक की जगह पे लिखा sine cos square x plus sine square x, या फिर आप sine square x plus cos square x भी लिख सकते हैं, कोई यहाँ पे प्लस है तो झंझट नहीं होगा, ठीक है। फिर यहाँ पे साइन टू एक्स की जगह पर two sine x into cos x लिखा है तो two sine x into cos x लिख दिया हमने। ये हो गया a square plus b square plus two a b के फॉर्म में, यानी कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर हम डायरेक्ट इसको लिख सकते हैं। तो इंटीग्रेशन अंडर रूट में sine x plus cos x का होल स्क्वायर डी एक्स हमने लिख दिया, ठीक है। और अंडर रूट में किसी भी चीज़ का स्क्वायर होता है ना साहब, तो अगर हम अंडर रूट हटाते हैं तो केवल वो चीज़ बच जाता है, यानी कि ए बच जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए हमने यहाँ पे sine x plus cos x का होल स्क्वायर अगर अंडर रूट में रखा है तो अगर अंडर रूट हटेगा, स्क्वायर हटेगा, तो केवल हमारा बच जाएगा integration sine x plus cos x d x. यहाँ तक चीज़ें समझ में आई? बिल्कुल आ जानी चाहिए दोस्त, एकदम आसान भाषा में हम आपको चीज़ें सिखा रहे हैं, ठीक है। अब देखिए इंटीग्रेशन सब में बांट दीजिए, तो एक, एक जगह हो जाएगा हमारा integration sine x d x और एक जगह हो जाएगा integration cos x d x, ठीक है। साइन एक्स का मैंने आपको इंटीग्रेशन बताया था दोस्त, माइनस कॉस एक्स होता है, ठीक है। और कॉस एक्स का मैंने आपको बताया था केवल साइन एक्स होता है, और इंटीग्रेशन हटाए तो कांस्टेंट जुड़ेगा, तो minus cos x plus sine x plus c, ये हमारा आंसर निकल के आ जाएगा इस क्वेश्चन का। तो आपने देखा कि कितने आसान तरीके से चीज़ों को हमने आपको बताया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, और ऐसी ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए हमारा चैनल Pandey ji Technical, और इसी टाइप की वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को शेयर ज़रूर कीजिएगा। देखिए अब आगे हम बात करते हैं, आगे हमारा क्वेश्चन काफ़ी सिंपल सा है, ये क्वेश्चन आप शायद आप ही लगा सकते हैं। ये देखिए आपको क्या करना है, केवल इसको अलग-अलग बांट देना है। ये चार जो है वो एक ब्रैकेट में देखिए इसको एक बार लेना है, यानी कि इंटीग्रेशन चार बटे cos square x d x, तो हमने चार बटे cos square x d x लिख दिया, ठीक है। अब चूंकि माइनस का चिन्ह है तो हम यहाँ पे माइनस लगाएंगे। फिर पाँच है तो पाँच अचर है तो बाहर ले लेंगे, इसको भी हम बाहर लेंगे अचर है तो, ठीक है। तो पाँच हमने ले लिया। फिर इंटीग्रेशन साइन एक्स बटा cos square x d x हमने ले लिया, ठीक है। अब ज़रा ये ध्यान दीजिएगा, ये one upon cos square x हम सेक स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं, बिल्कुल। तो ये चार बाहर हो गया और integration sec square x d x हमने लिख दिया। फिर माइनस के साथ फाइव और इंटीग्रेशन जैसा कि मैंने आपको बताया था sine x upon cos square x को हम क्या लिख सकते हैं, एक, एक जगह लिख सकते हैं साइन एक्स बटा कॉस एक्स और एक जगह लिख सकते हैं वन अपॉन कॉस एक्स, ठीक है। तो यानी कि इसको लिख सकते हैं टेन एक्स और इसको लिख सकते हैं सेक एक्स। तो sec x into tan x हम पूरे को लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे फाइव चूंकि अचर है तो बाहर निकाल लिया और integration sec x into tan x, तो बिल्कुल पिछले वाले क्वेश्चन की तरह है। ये है टेन एक्स का फॉर्मूला, ये है सेक एक्स का फॉर्मूला। तो चूंकि चार बाहर है, पाँच बाहर है, तो four tan x minus five sec x plus c हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। अब देखिए इसी टाइप से ये भी क्वेश्चन है दस नंबर, ये भी काफ़ी सिंपल सा है, इसको भी आपको अलग अलग कर देना है। एक जगह आपको कर देना है one upon cos square x d x और एक जगह आपको कर देना है कि integration sine square x upon cos square x d x, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका सेक स्क्वायर एक्स, तो sec square x d x हमने लिख दिया। ये हो जाएगा टेन स्क्वायर एक्स, तो यहाँ पे हम लिख दिए tan square x d x लिख दिए। चूंकि tan square x d x का कोई फॉर्मूला नहीं होता है दोस्त, उसको हमको सेक के रूप में बदलना पड़ता है। तो टेन स्क्वायर एक्स बराबर हम फॉर्मूला जानते हैं sec square x minus one. Integration में आपको यही ध्यान रखना होगा कि आपको बस उस रूप में कन्वर्ट कर देना होगा जिसका फॉर्मूला आपको पता है। तो टेन स्क्वायर एक्स को हमने क्या कर दिया, sec square x minus one रख दिया। अब ये इंटीग्रेशन दोनों में बांट दीजिए आप, तो एक तो पहले हो जाएगा हमारा इंटीग्रेशन सेक स्क्वायर एक्स और प्लस के साथ integration sec square x d x और माइनस के साथ इंटीग्रेशन डी एक्स। तो ये हो जाएगा दो, एक सेक स्क्वायर एक्स और दो से एक सेक स्क्वायर एक्स, दोनों को जोड़ेंगे तो टू बाहर आ जाएगा और integration sec square x d x और माइनस के साथ इंटीग्रेशन वन डी एक्स जो कि इस इंटीग्रेशन का इसमें गुणा करने पे आया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा minus one into d x आ गया, ठीक है। अब ये टू बाहर है और integration sec square x d x का होता है tan x, tan x formula होता है तो टू टेन एक्स और माइनस के साथ इंटीग्रेशन डी एक्स का होता है एक्स, तो माइनस के साथ एक्स हो गया और प्लस के साथ सी हमारा इंटीग्रेशन कांस्टेंट हो जाएगा। तो इस तरीके से सभी क्वेश्चन को हमने बेहद इजी तरीके से सॉल्व किया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आप सभी के लिए इतनी ज़्यादा मेहनत करते हैं। एंट्रेंस एग्जाम के लिए भी वीडियो आती है, सेकंड सेमेस्टर के लिए भी वीडियो आती है। सो आपका ये फ़र्ज़ बनता है कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और बिना कहे अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुँचा दीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारी वेबसाइट पर एक बार ज़रूर आइए और सारी चीज़ें अच्छे तरीके से पढ़िए। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।